हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज परिहार।
उधर कौन कौन है?
आपको पता है B S F C I S F के एस्पायरेंट्स हैं हम। तो आज आपने जो वीडियो मैंने आपके साथ पहले साझा की थी, आपने देखा कि पुलिस वालों ने हमें कैसे बुलाया। हम गुरुद्वारे के अंदर बैठे हुए थे, रात काटने के लिए आए थे, क्योंकि हमें पुलिस लाइन से करीब आठ बजे के आसपास छोड़ा गया। मैं डोडा से हूँ, कोई कठुआ से, कोई इतने दूर दूर से हैं, तो रात को कहाँ जाते हैं। तो रहने के लिए होटल में पैसे भी नहीं थे, तो गुरुद्वारा साहब चला गया कि हमें पता था कि किसी ना किसी तरह चलो रात काट देंगे तो सुबह देखा जाएगा कि कैसे क्या करना है।
जीप को उतार के नीचे वो कर दिया था।
तो देखो अब कि हम सड़कों पे रुलते रहे, अभी सड़कों पे भटकते रहे,
और जब जीप
मेरा दोस्त है राकेश कुमार, उन्नै फिर होटल देई दित्ता।
तो इतने परेशान हो गए थे कि कुछ समझ नहीं आ रहा था।
के नीचे जीप रखी
इतने भी बुरे दिन आएंगे कभी ज़िंदगी में सोचा नहीं था, क्योंकि हमने हर चीज़ क्वालिफाई की थी, मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग हर चीज़ क्वालिफाई की थी, तो फिर भी BJP सरकार ने हमारे साथ ऐसा किया। तो मुझे ना पुलिस से चलो कोई शिकायत नहीं, उन्होंने गाली दी जो मर्जी किया, चलो मारो गोली कोई बात नहीं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं उससे। लेकिन अगर किसी चीज़ का दुख होता ना, तो इस चीज़ का दुख है कि BJP government को हमने वोट दिया, उनको हमने वोट दिया। और मुझे पता है कि अभी जितने भी एंटी जा रहे हैं, जितने भी हमें देख के उन्हें पता चल रहा है कि हम अपने हक की डिमांड कर रहे हैं, कल को वो भी यही बात बोलेंगे, कल को दोबारा से वोट देंगे, मुझे पता है, और आप दोबारा से BJP को जिताओगे। लेकिन मैं आपको ये बात बता देता हूँ, हमारा फ्यूचर तो बर्बाद हो गया, हमारे ऊपर तो केस लगने, अब जो मर्जी होना क्या होना अब हमें नहीं पता, नौकरी तो मिलनी नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं आपका फ्यूचर भी जो है ब्लैक हो रहा है, डार्क हो जाएगा, आपके भी बच्चे आएंगे। तो मेरी एक बात याद रखना ना, बच्चों को छोड़ो, जितने भी माँ बाप उनके देख रहे हैं या देखेंगे आगे जाके, अभी जैसे नाइट होगी काफ़ी ज़्यादा, तो कहीं ना कहीं देख लेना, एक बात मेरी याद रखना कि आपके बच्चे जब रोएंगे ना, तब आपको हमारा दर्द जो है ना फील होगा, क्योंकि हम भी किसी के बच्चे हैं, हमारे माँ बाप भी रोते हैं। तो बारह, अभी क्या टाइम है, वन वन फिफ्टी फाइव, दो बजने के आसपास हैं। बड़ी मुश्किल से अभी हमने कोई जगह ढूंढी रहने के लिए, सड़कों पे घूमते रहे, पुलिस ने पूरा नाका बंद, नाका लगा दिया पूरे त्रिकुटा नगर में। हमें इतना ज़्यादा मजबूर कर दिया गया, प्रेशराइज कर दिया गया कि हमें समझ नहीं आ रहा है। तो हमें बिल्कुल ही टेररिस्ट की तरह ट्रीट किया, टेररिस्ट को अच्छा ट्रीट किया जाता है, लेकिन हमें उससे बुरा भगाया जा रहा है, हमें टिकने तक नहीं दिया जा रहा है। फोर्टी फाइव डेज़ हम कंटिन्यू पीसफुली बैठे रहे, लेकिन वो सब वेस्ट हो गया। आप वीडियो को शेयर करोगे अगर ज़्यादा तो कहीं ना कहीं मेरे भाई जितने भी हो यार, जितने बंदे अभी आ रहे हैं, प्लीज़ शेयर करो, ताकि जितने भी बंदे देखेंगे उतना ज़्यादा हम लोगों के साथ जुड़ेंगे। कहीं ना कहीं हमें पता नहीं हमारा फ्यूचर आगे क्या होगा, लेकिन कहीं ना कहीं हमारा एक ही मकसद है कि हमें कि हमारे जो लोग हमें देख रहे हैं, जम्मू के डोगरा हो गए, भद्रवाही हो गए, कश्मीरी हो गए, सराजी हो गए, खशकी खश हो गए, जितने भी जितनी भी यहाँ पे हमारी जनता है जम्मू कश्मीर की, उनसे बस ये अपील है कि हमारा फ्यूचर बर्बाद हो गया, ठीक है, हमारी बलि लग गई, ठीक है, कोई बात नहीं। तो चलो, हमारा जो होना था हो गया, हमारा फ्यूचर बर्बाद होना था हो गया, एक वर्दी का जुनून था चला गया, कोई बात नहीं, उम्र भी निकल गई। तो प्लीज़ अपने बच्चों को बर्बाद मत होने देना, उनके फ्यूचर को बर्बाद होने मत देना, क्योंकि अगर दोबारा से भारतीय जनता पार्टी को तुम वोट दोगे तो कहीं ना कहीं इसका अंजाम आपके बच्चों को भुगतना पड़ेगा यार।
चलो ठीक है।
जितने भी मेरे भाई देख रहे हैं या जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं या आज से मुझे आज उन्होंने देखना स्टार्ट किया है, तो कहीं ना कहीं वो इसलिए शायद देख रहे हैं क्योंकि उन्हें मेरे पे भरोसा कि मैं बात सच्ची बोल रहा हूँ। तो एक और बात मैं बोलना चाहूँगा कि जैसे आज जब हम अंदर थे, हमने कोहली साहब को बड़ा कुछ बोला, तो
अरे तुस लौंडे किन्ने बने?
तिन्न बंदे आ।
उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा मुझे गिल्ट गिल्ट फील हुआ कि शायद हमें नहीं बोलना चाहिए था,
किन्ने लौंडे? दो बंदे।
त्रै इक होर गेआ।
क्योंकि हर एक की एक मजबूरी होती। चलो कोई बात नहीं, जो भी थी, तो कहीं ना कहीं उस बात से मुझे भी हर्ट हुआ क्योंकि वो एक सीनियर रिपोर्टर हैं, तो कहीं ना कहीं हमने उनको जो भी वर्डिंग यूज़ की शायद वो गलत थी, तो काफ़ी दुख हुआ उस बात का।
उ'ऐ उ'ऐ
तो उसके लिए I am sorry अगर उनके कोई फैंस हैं, अगर उनको बुरा लगा हो तो। तो चलो कोई बात नहीं, ये पता क्या होता है, ये दुख होता है क्योंकि हमारा भाई दो दो बार एम्बुलेंस आई, तो कहीं ना कहीं हमें उम्मीद थी कि कोहली साहब आएंगे, तो नहीं आए, तब शायद उनको मजबूरी रही होगी। तो हम भी मजबूर थे, हमारे अंदर से भी जो फीलिंग्स थी वो फूट फूट के बाहर आई। तो आज जब हमें पुलिस लाइन उठा के लाया गया तो आज भी बहुत दुख हुआ, बहुत डिसअपॉइंटमेंट हुई कि हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ। तो चलो कोई बात नहीं, जो हो गया हो गया। बस आपसे अपील करता हूँ कि जितने भी लोग देख रहे हैं ना, हमारी तरह खज्जल मत होना यार, सीधी सी बात करूँगा, हमारी तरह बर्बाद मत होना।
मां जिन्ने बी कमैंट हे हर इक कमैंट ऐ सब बीजेपी BJP मां दी जेह्ड़ा मर्जी
हम बर्बाद हो गए, आप मत होना।
बाईकाट BJP
हमारा फ्यूचर बर्बाद हो गया, हमारा टाइम बर्बाद हो गया, तुम अपना मत करना यार। सरकार चुननी सीखो, पढ़े लिखे बच्चे हो।
जेह्ड़ा मर्जी जिन्ना जेह्ड़ा मर्जी
हाँ सारे
मैंने जो पहले वीडियो डाली उसमें तुमने देख दिया गाली गलोच क्या है, किसने किया है, कैसे बात की है।
दो एह् दिक्खेआ बीड़ी बीड़ी अस पैह्लें आखने आखने
तो हम तो यार यंगस्टर्स हैं, आज हमें दबाया जाता पुलिस के द्वारा भी और ये अपनी जो government है BJP की उसके द्वारा भी। राणा साहब बाहर आके बोलते हैं, उनके ऑफिस के बाहर से हमें जब उठाएगा सारी दुनिया को पता लग गया, लेकिन राणा साहब बोलते हैं मुझे इस बारे में पता नहीं, बाहर आके उनको पता ही नहीं है, सोए हुए हैं कि क्या है कोई पता नहीं है। हमें ना पॉलिटिशियन बनना है, ना हमें रिपोर्टर बनना है, हमें बस फौज में जाना है, हमें एक जवान बनना, अपने देश की सेवा करनी है, ठीक है। तो मेरे पास अल्फाज नहीं बोलेंगे, वर्ड्स नहीं बोलने के लिए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ। बहुत लोग कांटेक्ट करें, शायद सबका जवाब नहीं दे पाऊँगा। अभी कॉल्स आ रही हैं, फेसबुक पे टेक्स्ट आ रहे हैं, इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट आ रहे हैं, सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे टेक्स्ट आ रहे हैं।
मास लोकें गी पता लोकें
तो मैं सिर्फ ये बोलना चाहूँगा कि I am sorry दिल से, या बीएसएफ के जितने भी एस्पायरेंट्स हैं जिनके बच्चे तो नहीं आए, बच्चों से कोई बात नहीं, लेकिन उनके माँ बाप के लिए सॉरी, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें उम्मीद थी कि उनके बच्चों के लिए हम लड़ाई लड़ेंगे, हम शायद हार चुके हैं क्योंकि बड़ी कोशिश की थी।
बस कर।
मेरा नाम सनाया तू।
तो बड़ी राकेश हमारा एक भाई है दुमाना से, रिशु, तो उससे कांटेक्ट किया हमने, किसी तरह उसने कई रूम का जो मतलब इंतज़ाम किया, तब जाके हमारे सर पे छत आई अभी।
जिद्धरा
अदरवाइज़ अभी भी हम रोड रोड पे पड़े हुए थे।
टाइम होना।
तो रोड पे पड़े हुए थे तो कोहली साहब हमारे पास आए, कहीं उन्होंने हमें देखा, तो उसके बाद उन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया। उसके बाद हमारी जो आप देख सकते हो उनके चैनल पे वीडियो आई। तो हम बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं।
जी पता आई गेदा।
नेईं तुस बी हून मैसेज करेआ इ'नें सवेरै लोकें औना नी।
मैं
उसलै मैसेज केह् करना मेरी बी कीते
जम्मू का यूथ कल
बडलै
दा नी।
सभी।
छे बजे उठी पवेओ सारे। सारे ग्रुप इ'यां मैसेज करना कि साढ़े कन्नै रमन होर जान साढ़े कन्नै बड्डे बड्डे लीडर कन्नै
मैं सिर्फ ये बोलना चाहता हूँ यार कि हम अकेले नहीं कर सकते यार कुछ भी, हमें आपकी ज़रूरत है। जम्मू का जो यूथ है ना, उसकी ज़रूरत है, प्लीज़ सपोर्ट करो यार।
नहीं करे कराना सारे मैसेज करना रमन बंदा बड़े बड्डे लीडर तां मुड़े आना नहीं ते अग्गें मुड़े नहीं आना ओह् डरी जंदे।
नहीं तो मैं तो डोडा से आया था, चला जाऊँगा दोबारा मुड़ के, सारे लोग भूल जाएंगे ना।
अज्ज असें आया इंदा देई ओड़ेआ कोई। यार उ'नें सिस्टम कीता हा में तुसें गेदा।
सिर्फ कमेंट्स में लिखने से कि हम आपके साथ है, कमेंट्स में लिखने से कुछ नहीं होता।
कल दिक्खेआ ना इक मुड़े लग्गा मारने मम्मी उस मुंडा डरी जंदा ठीक है कठुआ बी।
हमें आपकी ज़रूरत है ग्राउंड पे। आज भी हमें पुलिस लाइन लिया गया, आज भी जब हमें धमकाया गया, जब गुरुद्वारे के अंदर
ना डरी उ'नेंगी पता था।
उ'नें पैह्लें मैसेज
पुलिस आई हमें भगाया गया, तब भी हमारे साथ कोई नहीं था।
सुनील कुत्थै ऐ?
हम ही थोड़े बहुत लड़के थे, क्या लड़ेंगे हम लड़ाई बताइए।
सुनील कुत्थै ऐ? सुनील
सरकार से हमारी क्या पेश चलेगी, कौन सुनेगा हमारी।
बस।
तो प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती करता हूँ यार, सपोर्ट करो यार।
आ ओह् बंदे
शिवा शिवा
बहुत टूट चुका हूँ,
आं ओह् बंदे
सनाई
बहुत दुखी हूँ।
औंदे निं आखचै कन्नै खड़ोने बाबा जंदे निं हैन।
लाइव आने का अभी मन तो नहीं था, बट ये सोचा कि आपसे अपनी बात साझा कर दूँ, शेयर कर दूँ, क्योंकि जिन लोगों ने अभी वीडियोस देखी थी
शिवा। बताओ। बता दो अब।
तो उनको पता लग गया होगा कि किसने क्या बोला क्या नहीं बोला। तो प्लीज़ आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, सपोर्ट करो यार। सपोर्ट करोगे तभी कुछ होगा, वीडियो शेयर करोगे तभी कुछ होगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता जम्मू से बाहर हमारी बात जा रही है। तो अगर दिल्ली तक या पूरे इंडिया में अपनी बात फैलानी तो आपके शेयर की ज़रूरत है।
झूठा इंसान है तू। मेरे को भी पैसे आ गए।
वीडियो को शेयर करो यार। मैं अभी थक चुका हूँ अब।
मेरे को बताओ तो सही।
मैंने बड़ी कोशिश की हिम्मत रखने की, लेकिन अब हिम्मत टूट चुकी है यार। अकेले नहीं लड़ पाऊँगा, क्योंकि जब तक लोग नहीं आएंगे तब तक कुछ नहीं होगा।
बस कर।
तो
कल आप पहुंच जाओ सारे।
लास्ट में जय हिंद, वंदे मातरम।
और कल आप सारे
उम्मीद है आप सारे कल आएंगे, हमें हमारा साथ देंगे। और कुछ नहीं बोलना चाहता हूँ, कल हमारा साथ देना, हमें आपकी ज़रूरत है। Thank you.